Lok Sabha चुनाव जैसे जैसे नजदीक आ रहे हैं, वैसे वैसे सारी पार्टियों ने अपनी तैयारी तेज कर दी है। इसी बीच Congress भी अपने प्रत्याशियों की तलाश शुरू करने वाली है। Congress पार्टी जल्द ही प्रदेश में प्रभारियों की नियुक्ति करेगी, जो लोकसभा के लिए प्रत्याशियों का चयन करने में मदद करेंगे। इसको लेकर Congress पार्टी ने तैयारियां शुरू कर दी हैं। चुनाव में सभी सीटों पर प्रत्याशियों का चयन कहीं न कहीं पार्टी के वरिष्ठ नेताओं में से ही किया जाएगा, लेकिन उससे पहले सभी को मैदान में उतारकर पार्टी के पक्ष में माहौल बनाने के लिए तैयार किया जाएगा। 4 राज्यों में विधानसभा चुनावों में बुरी तरह हार के बाद Congress ने Uttarakhand में लोकसभा चुनाव के मद्देनजर नए सिरे से तैयारी शुरू कर दी है। पार्टी ने 70 विधानसभा क्षेत्रों में विधानसभा पर प्रभारी नियुक्त कर दिए हैं। इसके लिए वरिष्ठ नेताओं को 5 सीटों पर बतौर प्रभारी जिम्मेदारी देने की तैयारी है। सूत्रों के अनुसार Uttarakhand में संगठन को मजबूत करने और दिग्गजों की नाराजगी दूर कर उन्हें पार्टी के पक्ष में लामबंद करने के लिए पार्टी हाईकमान के स्तर से निर्देश मिले हैं। आपको बता दें कि Congress के इस मंच पर देश भर के बड़े नेता भी जुटेंगे।
नमस्कार, मैं हूं मानक गुप्ता। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हां, हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस ना करें। तो जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए news 24।